Hello hello Viraj sir, hello hello, यहाँ वहाँ कहाँ देख रहे हो सर, मैं तो यही हूँ। कहाँ पे हो? मैं तो CHARTS बोल रहा हूँ। यस, ये CHARTS मुझसे बातें कर सक रहा है। कैसे कैसे करता है बातें, हम लोग कैसे घंटों तक बातें करते हैं, कैसे हम लोग LIVE MARKET में एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, जानना है तो वीडियो को एंड तक देखो, ठीक है। अब ये जो चार्ट है ये मुझे क्या कहने की कोशिश कर रहा था उसी से पूछते हैं, ठीक है। ओके चार्ट, तो आप लोग आप कंटिन्यू करो कि आप क्या बोल रहे थे, सो that मेरे साथ साथ मेरे कुछ फ्रेंड्स है वाई टी वी मित्र मंडल के, वो लोग भी सुनना चाहते हैं, तो स्टार्ट करो। ओके सर, तो मैं आपको ये बता रहा था कि मैंने एक बार ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट ले लिया, दूसरी बार सपोर्ट ले लिया और तीसरी बार में तो मैंने ट्रेंड लाइन ब्रेक ही कर दिया है। ओके, अच्छी बात है, अगर तुमने ट्रेंड लाइन ब्रेक कर दिया है तो अब मुझे बताओ कि ज़्यादातर लोग जो है यानी कि जो रिटेलर्स है वो कौन से साइड का ट्रेड ले रहे हैं? तो वो लोग सर यहाँ पे सेल साइड का ट्रेड ले रहे हैं। अच्छी बात है, अगर रिटेलर्स यहाँ पे सेल साइड का ट्रेड ले रहे हैं तो फिर मार्केट जो है थोड़ा सा ऊपर जाएगा। क्यों? हमने जनरली तो सीखा है कि बुक्स में या फिर इधर उधर हर जगह पे कि ट्रेंड लाइन अगर ब्रेक होती है तो मार्केट में तो सेलर्स आ जाते हैं, राइट। लेकिन जो चार्ट है, चार्ट मुझे ऐसा क्यों कह रहा है? तो चार्ट की क्या मेरे से आप बोल सकते हो मैं उसका बेस्ट फ्रेंड हूँ क्या, या फिर कुछ मैंने उसको रिश्वत तो दी नहीं दी है, राइट, नहीं दी है। तो अब हम लोग जानने वाले हैं कि हम लोग इसी तरीके से आप लोग भी CHARTS के साथ बातें कैसे कर सकते हो, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। मैं पिछले दो से तीन दिनों का आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दूँगा और उस एग्जाम्पल में अपन यहाँ पे समझेंगे कि किस तरीके से अपन चार्ट से बातें कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज के ही एग्जाम्पल से, ठीक है। अब आज के एग्जाम्पल में अपने को यहाँ पे क्या सीखने को मिलता है, आज के एग्जाम्पल से अपने को जोन जब अपन मार्क करते हैं तो अपने को क्या देखने को मिलता है कि अच्छा ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, तो एम पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। तो चार्ट से अब अपने को क्या क्वेश्चन पूछना है, हेलो चार्ट, जैसे कि एलेक्सा होता है या फिर जैसे कि कोई कार्स में भी फीचर्स होता है, तो वैसे अपने को पूछना है हेलो चार्ट, आज यहाँ पे कौन से साइड का ब्रेकआउट हो रहा है। तो चार्ट अपने को बताएगा, ये देखो चार्ट में नीचे के साइड का ब्रेकडाउन हुआ है। ओके हेलो चार्ट, नीचे के साइड का ब्रेकडाउन हुआ तो कौन यहाँ पे ट्रेड करेगा, सेलर्स यहाँ, रिटेलर्स यहाँ पे सेल करेंगे, ठीक है। रिटेलर्स अगर यहाँ पे सेल करेंगे तो फिर चार्ट कौन से साइड जाना चाहता है, चार्ट आपको बताएगा कि अच्छा रिटेलर्स यहाँ पे सेल तो करना चाहते हैं, इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम पास कर रहा हूँ। नंबर वन पॉइंट नोट कर लो फटाफट, time pass. Number second point, इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे रीटेस्ट करके फिर नीचे जाने की तरह बता रहा हूँ। नंबर टू, रीटेस्ट कर रहा है यानी कि खातिरदारी कर रहा है, खातिरदारी इक्वल टू ट्रैप। कुछ तो गड़बड़े दया, कैसे गड़बड़े, जब मार्केट आपकी खातिरदारी करे तो समझ लो कि यहाँ पे मार्केट जो है ट्रैप करने वाले, क्योंकि मार्केट उसी दिन आपकी रियल खातिरदारी करेगा जब मार्केट की शादी है। तो मार्केट की शादी तो है नहीं, राइट। तो आप लोग समझ चुके होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो चार्ट से अपन ने पूछ लिया, मेजर ब्रेकडाउन है आज का ये। यहाँ पे क्या होता है, लिक्विडिटी ग्रैब होती है। कैसे लिक्विडिटी ग्रैब होगी? जब भी मार्केट किसी जोन को ब्रेक करता है तो उसके बाद यहाँ पे आते हैं सेलर्स। ये तो अपने को चार्ट नहीं बताया, कैसे कंफर्म किया चार्ट ने, चार्ट ने कंफर्म किया यहाँ पे टाइम पास करके, ठीक है। उसके बाद मार्केट एक अपमूव चला जाता है, ठीक है। अब अपमूव क्या बना के गया है, यहाँ पे ये RSS strategy बना के गया। अब RSS strategy क्या है, रिवर्सल स्ट्रैटेजी सेटअप, जो कि मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में दे रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन में धन की लिंक है और Alice Blue की लिंक है, कहीं से भी अकाउंट ओपन करो, दो चार ट्रेड करते ही मुझे व्हाट्सएप करो, आप लोगों को RSS strategy साथ में TRAP WORKSHOP और PRIVATE GROUP का लाइफ टाइम एक्सेस तो इमीडिएटली मिल जाएगा। तो फटाफट से प्रोसेस कर लो और हमारे कम्युनिटी में फ्री में ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट ये हो गया एक, आज ही के दिन का एक और एग्जाम्पल लेते हैं। तो चार्ट ने यहाँ पे क्या किया, चार्ट ने फिर से ऐसा बिहेव किया कि वो आपकी खातिरदारी करना चाह रहा है, राइट। खातिरदारी करते करते उसने क्या किया, एक मिनट, ओके ठीक है, ओके, खातिरदारी करते करते उसने क्या किया, यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया, दूसरी बार सपोर्ट लिया, तीसरी बार सपोर्ट लिया। तो मार्केट में जब इस तरीके का मार्केट, अ, चार्ट जो है ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट करता है, तो ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट पे कौन आता है, ऑब्वियसली सेलर्स आते हैं। तो सेलर्स अगर आएँगे तो मार्केट, अ, क्या करना चाहिए, सीधे अगर गिर जाता ना तेज़ी से तो मुझे अच्छा लगता, क्योंकि जब रियल मूव गिरने वाला होता है तो वो वैसे ही गिरता। ये मुझे कौन बताए, ये भी चार्ट नहीं बताया। कैसे, पीछे पीछे जाओ, कहीं पे भी देखो, जब रियल में गिरना वाला होता है ना तो सीधे गिर जाता है, ज़्यादा टाइम पास नहीं करता। लेकिन जब नहीं गिरना होता है तो टाइम पास करता है कि अब गिरूंगा, तब गिरूंगा, कल गिरूंगा, परसों गिरूंगा, लेकिन जाता है ऊपर, समझ लो। और जब रियलिटी में गिरना है, ऊपर आया, दो रेड कैंडल बनते ही सीधे नीचे पुल बैक, ठीक है। ये मैं एक मिनट के चार्ट में आपको बता रहा हूँ। तो ये इस तरीके से अपन यहाँ पे चार्ट से बातें कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, यहाँ पे ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हो गई, बहुत देर तक मार्केट क्या किया, यहीं पे हॉल्ट किया, तो इसका मतलब ये नीचे तो नहीं जा रहा है, नीचे नहीं जा रहा है तो मूड क्या है, नीचे जाना तो चाहिए, मुझे भी लग रहा है क्योंकि मार्केट ने ऑलरेडी आप बोल सकते हो कि कंटिन्यू ऊपर ही जा रहा है, है ना, नीचे जाना चाहिए, लेकिन कैसे जाएगा। सेकेंड पॉइंट आता है रिमूविंग वीक हैंड्स वाला। रिमूविंग वीक हैंड्स क्यों करता है मार्केट, तो ये भी क्वेश्चन अपन चार्ट से ही पूछते हैं। चार्ट मुझे ये बताओ कि यहाँ पे तुम रिमूव क्यों करते हो रिटेलर्स को? क्योंकि सर मुझे पसंद नहीं है कि कोई मेरे साथ मिलके पैसा कमाए, मुझे अकेले पैसा कमाना है। चार्ट ये तो तुम ऑपरेटर्स की लैंग्वेज बोल रहे हो। नहीं सर, ये मेरी ही लैंग्वेज है और ये मेरे ही मन की कहानी है। ओके, तो देखा आप लोगों ने कि चार्ट ने अपने को क्या बोला। चार्ट को पसंद नहीं है कि मार्केट में जो रिटेलर्स है सभी उसके साथ पैसा कमाए, तो मार्केट क्या करेगा, भले ही ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट के बाद उसको जाना है नीचे, भले ही जाना है, लेकिन पहले वो क्या करेगा, लोगों को रिमूव करेगा। मान लो ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हुआ इस तरीके का, तो इस स्विंग पे जिसने भी सेल किया होगा, यहाँ पे आप देख रहे हो, राइट, जनरली रिटेलर्स कंफर्मेशन के साथ किस तरीके से ट्रेड करते हैं आपको पता है। ये ब्रेकआउट होता है, ब्रेकआउट पे यहाँ पे एंट्री लेते हैं लोग, राइट, ऊपर स्टॉप लॉसेस लगाते हैं इस स्विंग के ऊपर, तो यहाँ तक जिसने भी स्टॉप लॉसेस लगाए उनके स्टॉप लॉसेस मार्केट हिट करके अब मार्केट आ रहा है धीरे धीरे नीचे। तो ये है मार्केट का नेचर, ये है मार्केट का बिहेवियर। तो आप लोगों को चार्ट से बात करने के लिए कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे भी देख लो, ये क्या है, मार्केट ने बनाया एक अच्छा खासा ब्रेकआउट, राइट, ब्रेकआउट बनाया, ब्रेकआउट पे आ गए लोग, राइट, लोग आ गए। लोग जैसे ही ब्रेकआउट पे यहाँ पे आए, नीचे लोगों ने स्टॉप लॉसेस लगाए, लेकिन चार्ट ने क्या किया, पहले उनका स्टॉप लॉस आके हिट किया। क्यों? क्योंकि चार्ट को पसंद नहीं है कि कोई उसके साथ मिलके पैसा कमाएगा। चार्ट को क्या चाहिए, चार्ट को सिर्फ यहाँ पे ये चाहिए कि वो अकेला ही ऊपर जाए और साथ में हो कुछ ऑपरेटर्स। तो ऑपरेटर्स और CHARTS, ऑपरेटर्स एक्स CHARTS, यानी कि ऑपरेटर्स के साथ मिले हुए हैं CHARTS, लेकिन ऑपरेटर्स और CHARTS के साथ नहीं मिले हुए रिटेलर्स, यानी कि रिटेलर्स जहाँ पे आएंगे वहाँ से मार्केट के ऑपोजिट में जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। या फिर आप बोल सकते हो इसको सिंपल लैंग्वेज में अगर हम बोलेंगे तो one buyer equal to one seller होता है। हर कोई अगर मार्केट में बाय करेगा तो मार्केट में ये पॉसिबल ही नहीं है, उसको सेलर्स ही नहीं मिलेंगे। हर कोई अगर सेल कर, सेल करेगा तो वो भी पॉसिबल नहीं है। तो पॉसिबल क्या है, there is always a buyer for a seller, right. ये है अल्टीमेट रूल। तो आपको डेली आना है, चार्ट से क्या-क्या क्वेश्चंस पूछने हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है hello chart, where are the obvious levels, आपको पता चल जाएगा एग्जैक्ट जोन्स कहाँ पे। Second question, hello charts, which side are you breaking out. Market जब ब्रेकआउट करेगा तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ नीचे के साइड ब्रेकआउट कर रहा है, ठीक है। ब्रेकआउट अगर रियल है तो तेजी से चला जाएगा, ब्रेकआउट अगर फेक है तो टाइम पास करता रहेगा। थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे आपको पूछना है, hello chart, are you going to be trending today? Yes, you can look at my previous day moves. तो चार्ट आपको क्या बोलेगा, आप मेरे प्रीवियस डे के मूव्स को देख लो, आपको पता चल जाएगा आज मैं ट्रेंडिंग जाऊंगा या नहीं जाऊंगा। तो प्रीवियस डे पे तीन से चार दिन अगर मार्केट स्टॉप, आप बोल सकते हो साइडवेज और वोलेटाइल बिहेव किया है, तो चौथे पांचवें दिन चार्ट जो है ट्रेंडिंग जा सकता है। ये हो गए three phases of market structure. I hope आप लोगों को ये वीडियो समझ में आई है। समझदारों को इशारा काफ़ी है, बाकी लोगों को अपनी कम्युनिटी में ऑलवेज वेलकम है। डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से अगर आप लोग रजिस्टर करते हो, मुझे व्हाट्सएप कर दो, आपको PRIVATE GROUP ACCESS, आपको स्ट्रैटेजी का एक्सेस, आपको नोट्स, चार साल से बैक टेस्टेड CHARTS, CHARTS के साथ बातें करिए, कब एंट्री करना है कब एग्जिट करना है, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। और MASTER COURSE पे डिस्काउंट चल रहा है, वो अगर आप एनरोल करना चाहते हो, जिसमें मैंने लाइव ट्रेड किया है इसी तरीके से चार्ट से बात करते हुए थर्टी लाइव ट्रेड है उसमें, वो भी अगर आपको चाहिए तो उस पर डिस्काउंट चल रहा है। L U C K Y twenty twenty four ये है कूपन कोड, अगर डाल दोगे तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। Thank you so much, have a great day. Free Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इसी तरीके से LIVE MARKET UPDATES उसमें आते रहते हैं। Thank you, have a great day, may all your dreams come true. Thank you.